नमस्कार दोस्तों सवागे ताप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Career Point YouTube चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आएं विज्ञान के टोफ हैने वाले सभी एक्जाम के लिए महतफ़ रहने वाले हैं तो दोस्तों इस वीडियो को लाश तक लगाए कि क्योंकि आज की पर दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं देखते हैं आज की इस वीडियो का फैस्ट क्यूस्तों कौन एक जिवित जिवासम कहलाता आप लोगताएंगे जल्दी से कौन एक जिवित जिवासम कहलाता है फटाफ़ फट कमेंट करीगा कौन कहलाता है जिंग गो और अगला क्यूस्टिं देखी दमा एवं खासी के रोगों में काम आने वाली ओस्थी, इफ्रेडिन किस से प्राथ की जाती है, आप लोग उताएंगे जल दिसे, दमा एवं खासी के रोगों में काम आने वाली ओस्थी, इफ्रेडिन किस से प्राथ की जाती है, सही आंसर क्या होगा, इफ्रेडा, ओप्शन फरइंच्छ वीडि़ो को लाइक है तो फ्रेंच वीडियो को जूरू करे क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा मोर टूशनन हो्ता है था आपको और अच्छी वीडियो प्रवाइड कर सके हैं देखिए अगला क्यूशन किस पोदे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है आप लोग उताएंगे जल्दी से किस पोदे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है तो देखिए सही आंशर होगा साइकस ओप्शन भी आपका सही हो जाएगा, साइकस एक ऐसा पोदा है, जिसके अंदर फिंच देखें, बीज़्ध होता है, लेकिन क्या नहीं होता है, फल नहीं होता इसके अंदर, ठीक है, तो option B, साइकस आपका right आइट आश्र हो जाएगा, अगला question देखिए, सुगंधित पुस्पों में, प् किसके परवर्दन के लिए प्रियोग क्या जाता है, आप लोग होता हैंगी जल्दी से, किसके लिए प्रियोग क्या जाता है, सही आंश्र होगा, गन्ये के लिए, option C, आपका सियोजएगा, तना काट आम तोर पर गन्ये के परवर्दन के लिए परियोग क्या जाता है, नाशुपत्य का कौन्सा भाघ खायाता है आप लोग आज़ते दिशें जल्दी से कौन सा खाया जते है चलिएं गुद्ददार पुषवासन खाया जते हैं option C, आपका से उजजेगा नाश्फत्य का जो हिश्दार क्वाशन अगर राने Qution देखिए, आलू किस कुल से संभन्नी तिकाई है, आप लोग ताएंगे जल्दी शे, किस कुल से संभन्नी तिकाई है, सही, आंशर होगा, Solen As, Option C, आपका से हो जाएगा, Next देखिए, कपास किस कुल से संभन्नी तिकाई है, किसे है, माल वेसी से, option A आपका सही आंसर होगा, माल वेसी अगला question देखी आम का वानस्पतिक नाम क्या है, आप लोग उताएंगे जल्दी से आम का वानस्पतिक नाम क्या है सही आंसर होगा, मेंजी फीरा इंडिका Option B आपका सिर जाएगा आम का वनस्पतिक नाम क्या होता है मेंजी फेरा इंडी का होता है अगला question देखिए दलहन पोदे सम्मधिते हैं किसे सम्मधिते हैं लेग्यो मिनोशी Option C आपका सही आंसुर होगा अगला question देखिए चाय के पोदे का वनस्पतिक नाम क्या है चाय के पोदे का वनस्पतिक नाम क्या है चलिए देखिए थिया साइनेंसिस Option B आपका सही आंसुर होगा थिया साइनेंसिस राइट आंसुर अगला question देखिए निमन में से कौन सा एक मानव निर्मित धान्य है मानव निर्मित दानने कौन सा आप लोग उताएंगे कौन सा है ट्रिटिकेल है उप्शन B आपका सही आंशरों का ट्रिटिकेल नेक्स देखी दाले किसका एक अच्छा सुरूत होती है फटाफट कमेंट करेंगे और आपने अभी तक वीडियो को लाइक करें और जो भी बचा नया है चैनल को सब्सक्राइब जुरू करेंगा साथ में बैल आइकन भी ओन करेंगा दोस्तों दाले किसका एक अच्छा सुरूत होती है चले देखिए सही आंशरों होती है प्रोटीन का किसका सुरूत होती है प्रोटीन का सबसे अच्छा सुरूत होती है दाले ओप्शन ए सही आंशरों होगा अगला क्यूशन देखिए पोदों में जल का प्रिवहन किसके दवारा होता है किसके दवारा होता है केसिका के दवारा Option D, आपका सी उजएगा याद रखिए, पोदों में जल का परिवहन केसी का के द्वारा होता है, अगला क्यूशन देखिए, पोदों की वुरिधी के लिए कितने आवशिक तत्तव की जुरूरत होती है, 16, आपका सी आंसर होगा, Option D, राइट आंसर, अगला क्यूशन मेगनेशियम की कमिश होता है, Mg, मेगनेशियम, याद रखिए, Option A आपका सी उजएगा, हरीम हिंता पतियों में मेगनेशियम की वजए से होता है, अगला क्यूशन देखिए, वन सागति के अध्यान से सम्मंदित जे विज्यान की साखा क्या है, तो देखिए कौन सी है, अ का फ़र कमेंट करेंगे, किसके DNA के बने होते हैं याद रखिए, Option C आपका सी हो जाएगा, DNA से बने होते हैं जिंस और DNA की पूर्म होती है, Deoxyribone Nucleic Acid, इसकी फुलफोर्म होती है, क्या होती है, Deoxyribone Nucleic Acid, अगला क्यूशन देखिए, सेल नाम किस जीव वेगनिक ने सरल पर्थम दिया था, सही आंसर होगा, Robert Hook, किस ने देथा, Robert Hook ने दिया था, याद रखिए, अगला क्यूशन देखिए, कौनसा अंग प्राय जन्तु कोशिका में उपस्तित नहीं होता है आप लोग होता हैंगे जल्दी से सही आंसर होगा लवक option C, सही आंसर होगा लवक यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा अगला question देखी निमलिकित में से कौनसा कोशिका अंग DNA रखता है कौनसा माइटो कंड्रिया रखता है option B आपका सही जाएगा ठीक है याद रखिए माइटो कंड्रिया कुशिकांग DNA रखता है और DNA की फुलवा मोती है दियोक्सिराइबो नियोकलिक एससे अगला question देखी कोशिका वैया आणविक्जी technicians scripture कांपर है है हैदरबाद में option A आपका सही answer का कोशिका वैया aनविक्जी विगयान केंदर कहा है है हैदरबाद में स्थितर याद रखिए नेक्स देखिए कोशिका की आतम हत्या की थैली किसको कहा जाता है आप लोग पूछागे जल्दी से अगजाम केंदर यह क्योश्चन कई बार पूछा गया रिपीट वाए इसका सही आंसर जो जाएगा देखिए लाइसोस्वम अगे- अगला क्योश्चन देखिए न्यूपलिस की की कुछ श्रव पर्थम किसिन ने किती आप लोग पुत आएगई जल्दी से होता है कैप्सूल का आउण किसका बना ओता आप लोग पूता होता है जिसका बनाता है? stars का बनाता है, याद रखिए. Option A आपका सही ओज़ेगा capsule card बनाता है stars से. अगला question देखिए. सहथ का पर मुख घटक क्या होता है? आप लोग पटाइगे जल्धी से. सहथ का पर मुख घटक क्या होता है? क्या होता है? फ्रुक्टोज, option B आपका से याद रखिए, सैद का परमुख घटक होता है, फ्रुक्टोज, next देखिए, निमल कित में से सरवाधिक उज़ा प्राप्त करता है, सबसे अधिक उज़ा हमें, किसे प्राप्त होती है, आप लोग उताएंगे जल्दी से, किसे प्राप्त होती है कार्बो हाइड्रेट से, option B आपका से याद रखिए, सैद का प्राप्त होती है, वह हमें प्राप्त होती है, कार्बो हाइड्रेट से, अगला क्यूशन देखिए, देखिएगा, निमल कित में से सरवाधिक उज़ा प्राप्त करता है, कौन करता है, आप लोग उताएंगे जल्दी से, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक निंगे तो प्लेज वीडियो को लाइक और शेयर जुरू करेंगे जाने से पहले, देखिए निमल कित में से, शरवाधिक उर्जा किसे प्राप्त होती है, सही आंसे हो जाएगा, कार्बो हाइड्रेट, ओप्शन भी किसे होती है, कार्बो हाइड्रेट से हमें सबसेधी कुछा प्राप्त होती है, ओप्शन भी आपका सही आंसर हो गए यहापे, अगला क्यूशन देखिए, किस में प्रोटीन नहीं पाया जाता है, फटा फट कमेंट के लिएगा, फ्रेंट्स, इंपोर्टेंट क्यूशन है आग जैम के अंदर कई बार पूछा गया है, सही आंसर होगा क्या, देखिए, चावल, ठीक है, याद रखिए, चावल के अंदर हमें प्रोटीन नहीं मिलता है, ठीक है, लेकिन फ्रेंट्स देखिए, दाल, दूद, मांच, इन सभी से, देखिगा, दूद, दाल, मांच, इ लिए, नेक्स देखते हैं, प्टाफार कमेंड करेगा, सही आंसर, विटामिन सभद किसने परती पाधित किया है, आप लोग उताएंगे जल्दी से, देखिए, विटामिन सभद जो है, वो परती पाधित किया था, फंक ने, ओप्शन ए, आपका सही आंसर होगा, ठीक है, याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट क्यूस्त ने, बार-बार बॉल रहे हैं, आप लोगों के लिए, आपके एक्जाम के लिए, इम्पोर्टेंट है, जो रेल्वे, अंटी-पी-सी, ग्रूप-डी, अससी की तैयारी कर रहे हैं, या किसी भी गवर्वेंट एक्जाम की त अगला क्यूस्न करते हैं, कि विटामिन सी का रासाइनिक नाम क्या होता है आप लोगताएंगे जल्दी से विटामिन सी का रासाइनिक नाम क्या होता है अगर आपने फ्रेंट्स अभी तक वीडियो को लाइक निकिया तो वीडियो को लाइक और शेयर जुरूब कर देंगे देखिए विटामिन करते रहेगें का राइट आंस्वर माना स्री में ओशीजंग ँत्तौर का तताओ कीटना परतिस्थ होता हैं कितना होता है चलिए देखिए अंसर के उच्यसनुन होता हैं फिटी परसेंट पचाश प्रतिस्थ होता है औंपका सही हो जाएगा ठीक है, option B सही आंसवर होगा, अगला affection देखिए मछ लियों के यकत के टेल में किसकी परचुरता होती है मछ लियों के यकत के तेल में किसकी परचुरता होती है? आप लोग ताँगे जल्दी से सही आंसवर होगा itiamin D, right answer होजएगा ठीक है option D आपका सही answer होगा है आपे देकि vitamin D जो है हमें मचली के यकृत के तेल से भी प्राप्त होता है और इसके लावा हमाँ जो सूरे की रोशनी होती है उससे भी हमें अधिकता मात्रा में सबसे अधिक जो है सूरे के रोशनी से प्राप्त होता है vitamin D उसके बाद आता है यकृत का का संबन्द दातों की विकर्तिक साथ है आप लगताएंगे जल्दी से किस दत्तों का संबन्द दातों की विकर्तिक के साथ है किस के साथ चली देखिए फॉलो और इनके साथ उप्शन एक्योशन्हें को नेर्थ करने यह उप्शन होता है कौण सा था चलिए, सब्सक्रा beneath हटे करने के लिए वचियरे शुरूब नीच नैंतित करेंगे सब्सक्राइब कि डिखते हैं पाव के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे ह्दिक फिजल्दी से अ लोहा जो होता है iron होता है है वो हमें सबसे दिक मात्रा में पालग के पत्तों से प्राफट होता है है और यह भी पूछ सकते हैं हरी सब्जीtwo देख कर पूछ सकते हैं की आयररन हमें किस से पूछ सकते हैं की आगला क्यूच्छन करते हैं कip अगmusicं करते हैं कि अ Manson करते हैं observing उसे जिस लेकर कारे परिकट होती है, कुन सा है, सही आंसर हो जाएगा चली दिखिए, मस्तिस्क, option A आपका सही आंसर हो जाएगा मस्तिस्क, ठीक है, अगला question दिखिए, केसिन दुख्द होता है, केसिन दुख्द कैसा होता आप लगता हैंगी, मदद करता है मानव शरी में संकर्मन को रोकने के लिए कौन मदद करता है आप लोग ताएंगे जल्दी से कौन करता है विटामिन ए मदद करता है ओप्षन ए आपका से जाएगा ठीक है विटामिन ए मानव शरी में संकर्मन को रोकने में मदद करता है और हमें में विटामिन जो है वो मिलता है अधिकतों मात्रा में गाजर से किसे मिलता है गाजर से मिलता है और विटामिन A हमारे शरी के अंदर याद सुनिए का ध्यान से विटामिन A हमारे शरी के अंदर यक्रित के अंदर पविश्य के लिए इखठा रहता है ठीक है यक्रित के अंदर इखठा रहत में विटामिन ए हम प्राप्त कर सकते हैं और विटामिन ए साहता करता है श्रीर में संक्रमण को रोकने में अगला क्यूशन देखी Cancer के उपचार के लिए Pariukth Radioisotope कौन सा है Cancer के उपचार के लिए Pariukth Theisotope कौन सा है चलिए देखी Radioisotope कौन सा Cobalt 60 C.O क्या है Cobalt 60 का परियोग होता है Cancer की उपचार में अगला Question देखी निमलक्त में से कौन सा रोग संक्रामक है आप लोग उताएंगे जल्दी से फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे कौन सा रोग संक्रामक होता है तो देखिए डिफ्थीरिया जो है वो एक संक्रामक रोग है ओप्षन भी आपका सही आंसर होगा अगला क्यूशन देखिए छेली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा कि सब्ब professionals देखिए वीटामिन से निकल जाता है रही जाए और आप से पूशए लिए मिटामिन सी हमें सबसे अधिक मातरा में किसे प्राप्त होता है तो याद से याद रखिए आवला से हमें विटामिन सी जो है दिग मात्रा में मिलता है याद रखिएगा तो छली होई सब्जों को बार-बार धोने से विटामिन सी निकल जाता है अगला क्यूशन देखिए मनुश्य के जीवन काल में कितने दाथ दो बार विक्षित होते हैं सही आंसर गा 20 दाथ आपका सी हो जाएगा ओप्शन सी राइट आंसर अगला क्यूशन देखिए मानसर में पाचन का दिकांस ble कि अंग में सम्पन होते हैं मानसर में पाचन का दिकांस बा किस अंग में सम्पन होते हैं इसका शय आंशर ग рассказ गाएगा छोटी आंथ में ओप्शन सी आपका सी औजएगा ठीक है याद रखि चोटी आथ के अंदर जो पाचन की रिया, वो इन जाती है, याद रखीगा, तो हमारा एक क्यूस्ट्न क्या था, मानवच्ञ में पाचन का धिकान सभाग की संग में संपन होता है, तो छोटी आथ में संपन होता है, अगरा क्यूस्ट्न देखीजु इस जबी हैं, पाचन एंजाइम है, ठीक है? याद रखिए, ये तिनो क्या है? ट्रीब्सिन, पेप्सिन और ताइलिन, पाचन एंजाइम है, लेकिन गेश्टिन पाचन एंजाइम नहीं होता है, अगला क्युश्ण देखिए, मानव शुरेमिन ने मिलिकित हार्मोनों में से, कौन सा रत कैल लगबक कितने फीट के लंबी हो लगबक कितने फिट लंबी होती है तो तो दिखे इस का सही हांसु जन्षाएगा फ्रेंट्स क्या होती है 32 32 32 फिट लंबी होती है मानों की पाचन नली की बात हो रहे हैं यहां पर तो ओप्षन डी आपका सीव जएगा मानों की पाचन नली जो होती है वो लगबग 32 फिट के एकोल होती है अगला क्यूशन देखी पेट में भोजन को पचाने के लिए निमन में से किस की आउशिकता होत होती है अगला क्यूशन दिखी निमने कित में से किस आमल enable की ऊपस्यति मानो पेट में होती है अगला इकी किसके दबार होता है मनुषयं में एकिक गतियों का नियंत्रन चर्षर के अंदर किया जाता है आपका टापकर्म कहा नियंत्रित होता है किसके दबार होता है देखिए, सही आंसरोगा हाइपो थेले में से, option C आपका सही हो जाएगा, ठीक है, temperature जो सरीका वो हाइपो थेले में से, ने इंतरित होता है, अगला question देखिए, अमीबा में बोजन का अंति घ्रेंड किसके दवारा होता है, आप लोग ताइगे, अमीबा में बोजन का अंति घ्रेंड किसके दवारा होता है, किसके दवारा, कुट पाद के दवारा, option A आपका सही हो जाएगा, याद रखिए, अमीबा में बोजन का अंति घ्रेंड कुट पाए जाने वाला एंजाइम है option c आपका सही आंसर उजेगा टाइलिन अगला question है और जाओ उत्पादने के लिए कोशिका प्राय किसका उप्योग करते हैं आप लोगता हैंगे जल्दी से किसका उप्योग करते हैं इसका सही आंसर उजेगा glucose option b right answer किस अभिकरिया द्वारा पोदे में oxygen बहरी वातावन से कोशिकाओं में पहुंचता है आप लोगता हैंगे जल्दी से तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा विस्रन ओप्शन भी आपका सही जटे का विस्रन से oxygen जो है वाता वड्शन से सिदे कोशिकाओं में पोधर की कोशिकाओं में पहुंचता है अगला question देखिए सावशन की अभिकरिया में खादे पदातों की प्रेनित क्या होती है सावशन की अभिकरिया में खादे पदातों की प्रेनित क्या होती है आप लोग ताएंगे जल्दी से क्या होती है विगटन होती है याद रखी का फ्रेंड्स option A आपका सही आंसर होगा नेक्स्ट देखी की मनोश्यके मस्तिस्की सबसे बारी जिल्ए क्या होती है कौन दिशे होती है आप ल стенगे जलिखे मनोश्यके मस्तिस्की सबसे बारी जिल्ए कौन दिए सिह आंस्वर होती है वेला चैटायए ऋपशन्स fest की दिव्दार करको दोंण द Agust R वायू में सामनेत देची कहते हैं कबन डाउकसाइड गैस होती है योग्साईड दिन्मे ऑक्षिजन गैसोड़ते हैं रात में क्या थोडते हैंस गैस फोरते हैं और याद रखी का CO2 छोड़ते हैं पोदे रात में यह क्यूशन आपके एक जम के अंदर पूछा गया है और दिन में oxygen छोड़ते हैं चले फ्रेंट्स क्यूशन देखीगा चाय में पनपने वाले पोदे को क्या कहते हैं आप लोग उताइगे जल्दी से चाय में पनपने वाले प अंक क्या होता है आप लगताएगे जल्दी से अगर आपने बी तक फ्रेंट्स वीडियो को लाइक नहीं के तो एक एक वीडियो को लाइक जरू कर देजीगा सभी मनुश्य में मुख्य सब्सक्राइग क्या होता है फेपड़ा होता है option A आपका राइट आंसरों का फेपड वह कै और वह याद रखिए. टीबि और जो निमोनिया है वह क्या हैं 0 तर्त 500 भीमारिया है याद रखिए. अगला क्यूशन देखिए उच्छ रक्त चाप की अवस्ता को क्या कहते हैं उच्छ रक्त चाप की अवस्ता को क्या कहते हैं आप लोग ताएंगे जल्दी से क्या कहते हैं हाइपो टेंशन option A आपका right answer का उच रक्षाप के वस्ता को कहते हैं हाइपो टेंशन याद रखिएगा अगला question देखिए मचलियों में उच्छाजीत पदार्थ क्या है आप लोग ताइगे मचलियों में उच्छाजीत पदार्थ क्या होता है सही answer क्या होगा चले देखिए इस question का सही answer जाएगा फ्रेंश अमोनिया option D आपका सेवज़ेगा मचलियों में जो पदार्थ उच्छाजीत क्या जाता है मचलियों के दवारा वो होता है अमोनिया अगला question देखिए पोदों में आवशकता से अधिक जल किस परक्रिया दवारा बाहर निकालते है आप लोग ताएंगे जल्दी से पोदों में आवशकता से अधिक जल किस परक्रिया दवारा बाहर निकाले जाता है सही answer होगा देखिए वासपोज सेजन किरिया के दवारा किसे कहते हैं पत्ति को कहते हैं आपका सही आंशर होगा ठीक है याद रखिए प्रकास अंसलेशी अंग को होता है पत्ति अगला क्यूशिन देखिए पोदों में गैसों के आदान परदान के लिए रहते हैं पोदों में गैसों के आदान परदान के लिए क्या रहते हैं आप लोग उताएंगे जल्दी से तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा इस क्यूशिन का सही होज़ेगा रंदर आपका राइट आंसर ओप्शन भी फ्र फेपड़ा का आकार कैसा होता है कैसा होता है संक्वाकार ठीक है संक्वाकार आकार का होता है फेपड़ा ओप्शन सी आपका सही आंसर होगा अगला क्यूशन देखिए चलिए देखिए अगला क्यूशन बोजन का पाचन किस परकार के अभिक्रिया है बोजन का पाचन किस पर पाचन क्रिया है वो का से प्रारम होती है याद रखिए वो होती है मोशे प्रारम होती है और ठीक है कम्पलिट का पर होती है छोटी आत में जाकर जो है पाचन क्रिया हमारी कम्पलिट होती है छोटी आत में पाचन क्रिया जो है वो ईपोर्णेंट याद रखिएगा। अगला QP लेखिए। हार्मोन सबढ़ का नाम कर्ण किसने क्याता। किसने क्याता। परितिकर्ण का नियम किसने दिया था। आप लोग ताएंगे जल्दे से पर्थिकन का नियम किस ने दिया था? सही आंसरों का मेंडल, ओप्शन C, राइट आंसरों देगा, याद रखे, मेंडल के दवारा पर्थिकन का नियम दिया गया था. अगला क्योशन देखिए, जीव विज्ञान सबद का पर्योग सरव पर्थम किस ने दिया था? वेरी इंपोर्टेंट क्यूशन, सही आंसरों क्या होगा, देखिए, जीव विज्ञान सबद का पर्योग सबसे पहले किया था किस ने, लेमार्क ता ट्रेवी रेनस ने, उप्शन ए आपका सही होगा, लेमार्क और ट्रेवी रेनस, नेक्स देखिए, वर्नसपति विज्ञान के जनक के नाम से जाना जाता है, वर्नसपति विज्ञान के जनक के नाम से किसको जाना जाता है, आप लोग ताएंगे, परियावन का देन जीव ग्यान की किस साखा के अंतरगत किया जाता है पोदो को नाम देने वाला विज्ञान कहलाता है क्या वरगी की कहलाता है जिन पोदो पर बीज बनते हैं किन्तु पूस्प नहीं लगते हैं क्या वरगी क्या अनावर्त वीजी का लगते हैं जिवानों की साधारण आकरती क्या होती है तो देखिए सही आंसर क्या होगा छड रूपी ओप्शन सी आपका शियोजे का छड रूपी होती है ठीक है याद रखिए जिवानों की साधारण आकरती अगला क्यूशन देखिए निमल खित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है आप लोगताएंगे जल्दी से कौन सा होता है तपेदिक ओप्शन बी आपका शियोजेगा तपेदिक क्या है बैक्टीरिया से होने वाली बिमारी होती है याद रखिए अगला क्यूशन है मानव की आथ में पाया जाने वाला जिवानों कौन सा होता है सही आंस्वर होगा Acereasi I-Coli Option A आपका सही हो जाएगा याद रखे माना के आत में पाया जाने वाला जिवानू है Acereasi I-Coli Next देखिए Antibiotics अधिकांस्त पाय जाते हैं Antibiotics अधिकांस्त है पाय जाते हैं किसमें देखिए जिसमें पाज जाते हैं जिवाणों में option D आपका से हो जाएगा जिवाणों next देखिए निमन में से सबसे छोटा जिव है सबसे छोटा जिव कौन सा होता आप लगता है जल्दी से कौन सा होता है mycoplasma ठीक है याद रखिए mycoplasma क्या है सबसे छोटा जिव ओप्शन ए आपका सबसे छोटा जिव ओप्शन ए आपका सबसे आंसर होगा अगला question देखिए निमन में से कौन सबसे होता है निमन में से कौन सबसे होता है आप लोगता हैंगे सबसे आंसर होगा सेवाल किस से आयोडिन प्राप्त होते हैं। सही आंशूरूलोगा लेमनेयरिया, ओप्शन डी, हैंट्रीय से और πεॉप प्रान कर सकते हैं, लेमनेयरिया क्या है, एक शेयावाल डहता है याद रहींगआजार्höषन दीखिए। हाइड्रो-फोब्या रोग उत्पन होता यह विशानु से एक अनुवांसिक विमारी होती ही याद रखी गा और यह विशानु से होती है अगला question देखिए जनतुओं में होने वाली foot and mouth रोग किसके कारण उत्पनोता है foot and mouth रोग जनतुओं में किस कारण से उत्पनोता है विशाणू से option A आपका सही हो जाएगा विशाणू next देखिए kelp प्राप्त होता है kelp किसे प्राप्त होता है आप लोग आएंगे जल्दी से देखिएगा सही answer क्या अँचा हो गया kelp प्राप्त होता है friends किसे इसका सही answer हो जाएगा समուदरी शयरवाल से option B आपका सही हो जाएगा आथर कि kelp को हम प्राप्त करते हैं मुद्री शेयंवालों से नेक्स देखिए सभी कवक सदय होते हैं सभी कवक सदय होते हैं सभी आनसर कमेंट करेगा कैसे होते हैं विविद पोसी होते हैं चले फ्रेंट्स क्योश्चन देखिएगा जापान में लोग किस लाइकेन को सबजी के रूप में खाते हैं आप लोग लाइकेन होता है, जिसको जापान देश के अंदर सब्जी के रूप में खाया जाता है, याद रखीगा, ठीक है, जापान के लोग जो हैं, लाइकेन इंडोकार्पन को सब्जी के रूप में खाते हैं, option भी आपका सही आंसर रोगा याद रखीगा, next देखी, झाय है उप्षिय का है एक जल्ए फ़र्ण अगर आपने अभी तक वीडियो को याइक नियो को लाइक करेंगे अपने अपने दोस्तों से शेयर करेंगे वस्प विट्स अपने चीन करनां doctor गला कि भी उपर लुड़ा खं़ाती से जरु है जा preparation के रूप में किसका परियोग होता है चले देखिए इसका सही आच्छों का एजोला ओप्शन भी आपका सही हो जाएगा ठीक है एजोला आपका राइट आंसर हो गया पर नेक्स्ट क्यूशन देखिए प्रोटिन जो कोशिका के भीतर उप्योग की जाती है किसके द्वारा संस सब्स्थर होती है ठीक है प्रोटिन जो कोशिका के भीतर उप्योग कि जाती है न वो मुक्त राइबो सोम के द्वारा फेंड्स संसलेे शित होते है याद रखिए एपसौं से आपका सही आंसर होगा अंगला क्यूशन देखिए मुलांकर से विक्षित होने वाली जडे क्य क्या कहलती है देखी क्या कहलती है मुशला जड़े कहलती है option a सही आंशरों का मुशला जड़े next देखी निमलिखित में से कौनसा एक जड़ नहीं है आप लोग ताइगे निमलिखित में से कौनसा एक जड़ नहीं है देखी friends सकरकन मूली और गाजर यह सभी क्या है यह सभी तो आलो जो है आपका सही आंसर हो को यहां पर ओप्शन C, राइट आंसर ठीक है, आलो जो है कि जड़ नहीं होती है, लेकिन इसकरकन मूल और गाजर यह सभी क्या हैं, जड़े होती है, नेक्स देखी, आउस्टम मूल पाई जाती है, किस में जल्ली से पताएंगे आप लोग किसमें पाई जाती है गन्ने में ठीक है आउस तब मूल पाई जाती है किसमें गन्ने में पाई जाती है याद रखेगा option A आपका सही आंसर होगा next देखी बर्गत के पेड के तने से लटकने वाली मोटी जड़े कहलाती है बर्गत के पेड़ के तने से लठेकने वाली मोटी जड़े कहलाती हैं आप लोग उताएंगे जल्दी से क्या कहलाती हैं स्तंब मूल कहलाती है ओप्शन सी आपका सही आंसर होगा next देखिए हल्दी के पोदे का खाने योगे हिस्सा कौन सा होता है आप लोग उताएंगे जल्दी से कौन सा होता है चलिए देखिए परकंद होता है option B सही आंसर होगा परकंद या पर राइट आंसर है अगला question देखिए संसार का सबसे बड़ा पोस्ट किसके दवारा उत्पन होता है सही आंसर होगा रेफलेशिया के दवारा option B आपका सही आंसर होगा ठीक है अगला question देखिए आदुनिक एंटिसेप्टिक सरजरी का जनक कौन है आप लोग उताएंगे जल्दी से very important question exam में कई बार पूछा गया आप लोग उताएंगे जल्दी से आदुनिक एंटिसेप्टिक सरजरी का जनक कौन है लिस्टर option A आपका सही हो जाएगा लिस्टर के दवारा आदुनिक एंटिसेप्टिक सरजरी को विक्सित क्या गया था याद रखेगा next देखिए किसके दवारा अनुवान सिकता है कि विज्ञान को अनुवान सिकी का गया आप लोग उताएंगे जल्दी से किसके दवारा अनुवान सिकता है कि विज्ञान को अनुवान सिकी का गया चली देखिए वाट्शन के दवारा ठीक है option B आपका सही हो जाएगा next देखिए आप लगो उताएंगे रखी गी अगर्डे का पहला पर्थिस्थापन किन के द्वारा क्या गया था आप लोग ताएंगे जल्दी से किसने क्या था चले देखिए सई आंचरों का डॉक्टर क्रिश्चन बर्नार्ड ओप्शिन से आपका सेज़ेगा हर्दे का ठीक है कर्दे का पहला किसके द्वारा पर्ति पादित क्या गया था सई आंचरोंगा डार्विन ओप्शन बी आपका सई आंचरोंगा नेक्स देखिए हिस्टोलोजी सबद का सरव पर्थम परियोग किसने क्या था हिस्टोलोजी सबद का सरव पर्थम परियोग किसने क्या था आप लोग लेट नें नेक्स देखिए कि निमल्कित में से कौन सा उत्तक घ्हाव काओ बिलृण का याद रखिएगा इसल ह tow बड़ों और कि आपके एक एक लाइक से वीडियो को भी बच्चो तक पोहुंचेगी क्योंकि एक लाइक तो आप लोग लैक पे никакे बर्ला उसके फटाफड़ को लाइक करें अपने दोसों से teo's foreign जो नवे बचाया है यह चैनल को सभी सबस्क्राइब कर लेंगे तो क्योशन देखिए निमर्ड कित में से को एक सरीर को गरम रखने के लिए उत्रदाई होता है सरीदना का चालन सरीर के एक भाग से दूसरे में किसके दवार होता है सही आंसर होगा तंत्री का उत्तक option D आपका सियो जी का तंत्री का उत्तक से होता है अवेला question देखिए उट का कूबड किस उत्तक का बना होता है आप लोग तेंगे जल्दी से उट का जो कूबड होता है वो बना होता है किस से वशा में उत्तक से एगा है ओप्षोन एएए आपका सही आंश ओलोगा और देखी जो privacy हिसको क्या का जाता है इसको का जाता है राजास्तान का जहाज ठिक है चै고 moment u जैओ पूर मार्ष कोश्वाय्ई Biz पाए- जाती है किसमें सहोजी उत्तक में पहते हैं Favorite कोश्वायच्यों सदोथ होती है वह सहीोजी उत्तक में मिलती है अगला lich ऑफरों को डखने वाला ऑवन कहलाता है फेपडों को डखने वाला क्या केला पलूरा ओप्सवंड्य आपका सही आंसरों का पलूरा केलाता याद रखियागा नेक्श देखी किसी किसी जीवित देखे il कोशिका या उत्ता की मर्थव को क्या कहते है चल्ए देखिए क्या कहते हैं nephrosis कहते हैं option c आपका सही हो जाएगा अगला question दिखी कोशिका में पाय जाने वाले अनुवांसिक की पतार्त कौन से हैं आप लोग ताइगे जल्दी से कोशिका में पाय जाने वाले अनुवांसिक पतार्त कौन से हैं dna option c आपका सही होगा और dna की full form क्या होती लाता पिता के गूण उनकी संतानों में किसके दोवारा हस्तानंतित होते ही मातापिता के गुण उनकी संतानों में किसके दवारा हस्तानंतरित होते हैं चले देखिए किसके दवारा गुण सुत्रों के दवारा option B आपका सही हो जाएगा गुण सुत्रों से हस्तानंतरित होते हैं next देखी किस कार्ड एक माता-पिता के सभी संताने एक समान नहीं होती है किस कार्ड से होती है चले देखिए सही आंसर होगा अनुवांसिक विविन्ता ठीक है अनुवांसिक विविन्ता के कार्ड माता-पिता के सभी संताने एक समान नहीं होती है option A आपका सही होगा अगला question देखिए, लड़का पैदा होगा जब, तो इसका सही आंसर क्या होगा, आप लोग ताइगे जल्दी सी, क्या होगा सही, बच्चे में X, Y कुन शुत्र हो, ठीक है, तो option C आपका सही आंसर होगा, next देखिए, अगला question देखिएगा, निमन लिखित में से कौन एक लिं अगला question देखिए, एक वर्णांत पुरुष एक सामने महिला से विवा करता है, तो वर्णांता के लक्षन उत्पन होगे उसके, तो वर्णांता के जो लक्षन उत्पन होगे, फ्रेंच, वो किसमे होगे, पूत्रियों के पूत्रों में वर्णांता के लक्षन उत्पन होग इस वीडियो को support करने के एक लिए एक एक like और एक एक series वीडियो को सभी बच्चे देंगे और जो नए बच्चे हैं पहले बार विजिट करें चैनल पर चैनल को सभी subscribe कर लिजीगा आपको यहाँ पर daily journal science, journal awareness, current offer की question मिलें जो कि free of cost होते हैं तो सभी बच्चे चैनल को subscribe जरू करेंगे और अपना feedback जरू देना वीडियो पर कि आपको वीडियो कैसी लगे, question कैसे लगे तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तर तर गुडबाई, टेक केर, जै हिंद, जै भारत, वंदे मातर